Subscribe to my channel for more amazing content.
Hello guys, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफ़ी कुछ अच्छा कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आज का जो मैं टॉपिक कवर करने वाला हूं वो एक कहीं ना कहीं आपको यूनिक पर्सपेक्टिव देगा इस टेक इंडस्ट्री के बारे में, और आपको कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंस फ्रेंड्स पता लगेगा कि ओरिजिनल चीज कुछ बनाना कितना ज्यादा टफ होता है। एंड ऑब्वियसली इसके पीछे जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट जाती है उसमें कंपनी का काफी अच्छा खासा पैसा लगता है, because आपको मालूम है कि कंपटीशन काफी ज्यादा टाइट है और कंज्यूमर जो है कहीं ना कहीं अब एक नॉर्मल प्रोडक्ट से बोर हो चुके हैं, उन्हें चाहिए कुछ नया, कुछ इंप्रूवमेंट। तो वो कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट कैसे आता है, उसके पीछे लगती है दोस्तों बहुत सारी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और उसके पीछे लगता है अच्छा खासा पैसा। और जाहिर सी बात है दोस्तों, आपने जो चीज ओरिजिनली बनाई है और कोई दूसरा उसकी जो है बेनिफिट रीप कर रहा हो बिना आपको कुछ पैसे दिए हुए या फिर क्रेडिट दिए हुए, तो आपको बुरा लगता है। तो इस टेक इंडस्ट्री में लॉ सूट फाइल करना एक नॉर्मल सी बात है, कंपनीज एक दूसरे पे जो है यहाँ पे करती रहती हैं। नाउ ऐसा नहीं है कि लॉ सूट फाइल करके ये कंपनी दूसरे वाली कंपनी से जो है दोस्तों यहाँ पे दुश्मनी मोल ले रही है, ठीक है। इसका एक अलग ही पर्सपेक्टिव है, वो मैं आप लोगों को आगे चल के यहाँ पे समझाता हूं। तो यहाँ पे मांजरा अभी ये है, आप लोगों ने Asus की zenbook series तो देखी होगी दोस्तों, अलग-अलग फॉर्म फैक्टर में है, कोई फोल्ड फैक्टर में है, किसी में जो है तीन डिस्प्ले यहाँ पे निकली हुई है, बजट में भी है, बजट तो नहीं है लेकिन zenbook का इंडिया में अगर देखा जाए तो लगभग अस्सी हजार रुपए के करीब जो है यहाँ पे जो है चालू होती है। तो यहाँ पे लेनोवो ने Asus के ऊपर अच्छे खासे इंजाम लगाए हुए हैं। एक दो इंजाम नहीं है दोस्तों, यहाँ पे लगभग तीन चार इंजाम हैं, और वो ऐसे इंजाम हैं जो कि आप लोगों को भी लगेगा अरे भाई ये तो Asus डालता ही डालता है। तो सबसे पहला इंजाम देखो कि ये लोग क्लेम कर रहे हैं कि जो two in one form factor वाला जो सिनारियो है, ठीक है, जहां पे लैपटॉप आपका कन्वर्ट जो हो जाता है टैबलेट में, और Asus के zenbook के वैसे भी कुछ लैपटॉप्स हैं जिनमें ये वाला, अ, इन्होंने फंक्शन यूज किया हुआ है, वो भी लेनोवो क्लेम कर रहा है कि भाई ये हमारा है, हिंज डिजाइन जो है हमारा है इसका, और ये लोग जो है यूज कर रहे हैं। और वैसा ही दोस्तों आप लोगों ने Asus के लैपटॉप्स में देखा होगा, आप लोगों को two finger diagonal scrolling feature जो है देखने को मिलता है। ये भी Asus बोल रहा है कि हमसे ही जो है यहाँ पे, अ, जो है इन लोगों ने लिया हुआ है। फिर एक और फीचर है दोस्तों, wireless wake on LAN power management technique, ये भी ये लोग क्लेम कर रहे हैं कि हमारा ही लिया हुआ है। फिर साथ ही में data reduction while transmission steps, तो ये भी अंदर की है ये चीज, तो ये भी क्लेम कर रहे हैं कि यहाँ पे Asus ने इनकी ये चीज चुराई हुई है। तो ये चार बड़े-बड़े चीज हैं और आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों लॉ सूट फाइल किया हुआ है। अगर यहाँ पे Asus हार जाती है तो इन्हें अच्छा खासा लॉस होगा, because alternate replacement में कुछ जो है एज सच मुझे दिख नहीं रहा Asus के पास कुछ है। वेरएस यहाँ पे एक आता है इंटरेस्टिंग ट्विस्ट। यहाँ पे ये लोग बोल रहे हैं कि लेनोवो बोल रही है कि देखो अभी तक क्या है, Asus ने इसका लॉसूट का रिस्पॉन्ड किया हुआ नहीं है। ऑब्वियसली वो लोग भी जो है अंदर कुछ ना कुछ खिचड़ी पका रहे होंगे कि कैसे इस चीज को टैकल करें, लेकिन लेनोवो का एक बयान ये भी आया हुआ है, देखो ऐसा है कि ठीक है यूज कर रहे हो तो ऐसा करो एक क्रॉस लाइसेंस एग्रीमेंट कर लो हम लोगों से और जो भी इसकी रॉयल्टी आएगी वो हमको दे देना। तो आप लोग दोस्तों बिजनेस समझो, ठीक है, ये लोग लेनोवो भी चाहती है कि भाई तू हमें बस किसी तरीके से पैसा दे दे, ठीक है, because obviously दोस्तों बिजनेस को बिजनेस बढ़ाना है ना। लेनोवो क्या चाहती है, उनके प्रॉफिट ज्यादा से ज्यादा हो, उनके और प्रोडक्ट ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास में पहुंचे। तो ऐसे हालत में आप लोगों को मालूम होगा कि Asus कितना बड़ा कंज्यूमर है, कितने बड़ी जो है उनकी, अ, अ, लैपटॉप इंडस्ट्री है, कितने एंड लैपटॉप इंडस्ट्री तो आपने एक पार्ट देखा हुआ है, अंदर के जो हार्डवेयर है वो भी Asus बनाती है। तो लेनोवो जानता है यहाँ पे कि Asus को वो लूज नहीं कर सकता किसी भी कीमत पे। So that is why they are also floating the things कि भाई तुम क्रॉस लाइसेंस एग्रीमेंट हमसे कर लो और रॉयल्टी का पैसा जो है हमको यहाँ पे दे देना। लेकिन अभी तक जो है दोस्तों Asus ने इस चीज का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया हुआ है। होप सो, Asus जो है कुछ यहाँ पे रिस्पॉन्स देगी। वेल, सबसे बड़ा सवाल आता है कि क्या आपको डरने की जरूरत है? तो ऐसा कुछ है नहीं फ्रेंड्स, कोई भी बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। आप लोग देखेंगे नॉर्मल चीज जैसी चल रही है वैसे चलेगी। ऑब्वियसली Asus भी कुछ ना कुछ यहाँ पे जो है कानूनी कार्रवाई करेगा एंड इन the last कहीं ना कहीं बैकग्राउंड में ही कोई ना कोई एग्रीमेंट हो जाएगा कि ले भाई तेरा कट इतना, मेरा कट इतना। देखिए इस सारी चीज को बताने का मेरा एक ही मकसद है दोस्तों, जो चीज आप लोग नॉर्मली लेते हो ना, अरे इसमें ये चीज अच्छी नहीं है, उसमें वो चीज अच्छी नहीं है, एट वन टाइम दोस्तों उसमें भी काफी अच्छा खासा रिसर्च एंड डेवलपमेंट लगता है और ये एक ट्रू चीज है जिसका बेनिफिट आप लोगों को देखने को मिलता है। मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल दूं, देखो मैं आपको एक बात बता देता हूं, अ, मेरे पास तीन चार लैपटॉप्स आए हैं दोस्तों, ठीक है, जो जो मैंने अपने चैनल पे डाले हुए हैं, उनमें से वाईफाई जो सिक्स वाले लैपटॉप्स हैं ना, वाईफाई सिक्स वाले जो लैपटॉप्स हैं, I don't know for whatever reason WiFi six वाले लैपटॉप्स की जो रेंज है ना यार, काफी ज्यादा तगड़ी है। मैं इस रूम में बैठता हूं, अब मेरे रूममेट्स लैपटॉप उस यूज, लैपटॉप जो है यूज उस रूम में करते हैं, तो जब भी मेरा लैपटॉप यूज होता है दोस्तों कोई भी दिक्कत नहीं आती। इनफैक्ट अमेजॉन प्राइम जो है फुल टेन एटी पी पे स्ट्रीम होता है, लेकिन as soon as you take some other laptop जिसमें वाईफाई फाइव का सपोर्ट हो, वो जो है नहीं चलता यार, उसमें एक डंडी या दो डंडी आती है वाईफाई की और उतना तगड़ा भी वो स्ट्रीम नहीं होता है। तो ये सारी प्रैक्टिकल चीजें जो हैं, एक और मैं प्रैक्टिकल चीज बता देता हूं दोस्तों, आपके लैपटॉप में यूएसबी टाइप सी पोर्ट होगा या फिर यूएसबी ए पोर्ट होगा जिसमें थंडरबोल्ट 4 के स्टैंडर्ड होंगे या फिर यूएसबी 3.2 वाले स्टैंडर्ड होंगे, पाँच जीबीपीएस, दस जीबीपीएस वाले। तो ये जो चीज़ है ना, ये काफ़ी ज़्यादा सही होती है। अगर आप लोग बहुत बड़े-बड़े वीडियो फाइल ट्रांसफ़र कर रहे हो तो आपके केबल भी अगर आपके पास उस स्टैंडर्ड की है तो चीज़ें बहुत ही जल्दी ट्रांसफ़र हो जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें जो है प्रैक्टिकली दिखती है और इनके पीछे काफ़ी अच्छा खासा रिसर्च एंड डेवलपमेंट।